आगे कुआ पीछे खाई आप समझ रहे हैं कि जो ये वीडियो है वो आपको सतर और साफधान करने की है एक बैड नियूज आ रहे है और अगर WHO इस बात को कह रहा है कि वर्ड मस् प्रिपेर फॉर डेड लेड डिजीज दैन कोविड तो आप समझ सकते हैं कि इसके माइने क्या है खुद डॉक्टर टिडॉस अगर कह रहे हैं कि आने वाले समय में हम कोविड से भी ज्यादा खातक बिमारी के लिए तैयार हमें होना चाहिए तो आप समझ सकते हैं हम कोविड से सिर्फ उबरे ही हैं आने वाला समय कैसा होने वाला है जो कोविड से भी खतरनाक डिजीज महामारी लेकर आ रहा है विश्व स्वास संगत्र ने भविश्य में एक ऐसी बिमारी से लड़ने की बात कई है जिसको लेकर आम आदमी को सतर हो जाना चाहिए WHO के प्रमुक हैं डॉक्टर ट्रिडॉस उन्होंने एक ऐसे वाइरस के लिए तयार रहना चाहिए जो कोविड से भी खातक हो सकता है इस बात पर बल दिया है कोविड से कम से कम दो करोड लोग विश्व में मारे गए हैं हाल ही में WHO ने गोश्रत किया था कि अब कोविड वैश्विक स्थर पर एक इमर्जेंसी एक महामारी एक आपातकाल वाली स्थी नहीं है कोविड इस नो लॉगर है एक इमर्जेंसी इस खबर से तुड़ा राहत मिली थी लेकिन अब यह खबर आ रही कि कोविड से भी ज्यादा खतरनाक महामारी के लिए में तैयार होना चाहिए तो यह सब को मेलो डाउन करने के लिए और दिमोटिवेट करने के लिए खबर है लेकिन वीडियो आपको इस लिए बता रहे हैं ताकि आप पहले से ही सतर हो जाए क्योंकि WHO अब अलर्ट पर आ गया है उसने अलर्ट जारी कर दिया है स्विजलन के जिनेवा में WHO प्रमुक ने चिताबनी दी है कि COVID-19 महामारी खत्म नहीं हुई है डॉक्टर ट्रडॉस ने का है कि एक और वेरियंट के उभरने का खत्रा है जो बिमारी और मौत का नया कारण बन सकता है घातक शमता वाले एक और बिमारी के उबरने का खत्रा बना है ये अगली वेश्विक बिमारी के रूप में दस तक दे सकती है सबको परिशान कर सकती है पूरी तरीके से मौहाल वेश्विक सतर पर फिर खराब कर सकती है WHO ने 9 प्रात्मिक बिमारी के पहचान कर डाली है जो सारजनिक स्वास्ता के लिए एक बड़ा चालंज है उपचार की कमी या मामारी पैदा करने के उनकी शमता के कारण उन्हें सबसे अधिक जोकिम भरा माना गया है दुनिया COVID-19 के लिए किसी भी तरीके से तयार नहीं थी लेकिन आप एडवांस में अगर बताया जा रहा है कि COVID-19 से भी ज्यादा गंभीर बिमारी आ सकती है जो घातक हो सकती है उसको लेकर अब वैश्विक सतर पर जितने भी एक्सपर्ट से अब तयारी कर रहे हैं ये वीडियो आपको बताने के लिए कि COVID-19 अभी थमा ही था लेकिन अब उसके आफ्टर एफेक्स और देखने को मिल रहे हैं वाइरस और बढ़ रहे हैं और ऐसे वाइरस जो COVID-19 से भी ज्यादा खतरनाग हो सकते हैं ये वीडियो डराने के लिए नहीं है बलकि आपको educate, inform करने के लिए है कि please appropriate behavior और जो भी guidelines होती है वाइरस को combat करने के लिए उसका अभी से ही पालन करना शुरू कर दीजिए